नमस्कार दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी को लगातार एक के बाद एक कई बड़े झटके लगते जा रहे हैं। पाँच राज्यों में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले कई दिग्गज नेता भाजपा का साथ छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं, तो सपा में शामिल हो रहे हैं। अब एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी को तगड़ा झटका लगा है। उत्तराखंड में चुनाव से पहले कई भाजपा नेताओं ने एक साथ इस्तीफा दे दिया है। जैसा कि आपने एक दिन पहले ही खबरों में देखा होगा, उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन वाली पार्टी, जिसके अध्यक्ष ओपी राजभर हैं, उन्होंने झटका देते हुए समाजवादी पार्टी यानी अखिलेश यादव से हाथ मिला लिया। अखिलेश यादव से हाथ मिलाते हुए ओपी राजभर ने साफ-साफ कह दिया कि अब की बार भारतीय जनता पार्टी साफ हो जाएगी। हालाँकि अखिलेश यादव के संग ओम प्रकाश राजभर के आने से कितना माहौल बदलेगा, पूर्वांचल के समीकरण कितना करवट लेंगे, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हालाँकि ओपी राजभर ने साफ-साफ कह दिया कि उन्हें एक भी सीट समाजवादी पार्टी नहीं देती है, फिर भी वो अखिलेश यादव के साथ है। आपको बता दें, 2022 मार्च तक पाँच राज्यों में, जिनमें गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, इन राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं। लेकिन सभी राजनीतिक दलों का फोकस सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश पर है, क्योंकि उत्तर प्रदेश से होकर ही केंद्र के सत्ता का रास्ता निकलता है। लेकिन आपको क्या लगता है, इस बार होने वाले विधानसभा चुनाव में, खासकर उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में, किस पार्टी का पलड़ा भारी रहेगा? क्या भारतीय जनता पार्टी एक बार फिर उत्तर प्रदेश में सरकार बना लेगी या फिर अन्य पार्टियाँ भारतीय जनता पार्टी पर भारी पड़ सकती हैं? आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। साथ ही इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें, क्योंकि आपका एक लाइक ही हमारे मेहनत का असली फल है। और साथ ही इस वीडियो को शेयर भी करें। और साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो बगल में घंटी के बटन को दबाकर नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लें। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर जरूर सब्सक्राइब कर लें। जी आपको बता दें, लगातार भारतीय जनता पार्टी को उन्हीं के नेता झटके पर झटका दे रहे हैं। तो वहीं विधानसभा चुनाव से पहले और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस झटका दे रही है। एक और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को जोरदार झटका देते हुए कांग्रेस ने जबरदस्त जीत दर्ज की है। कौन से चुनाव में कांग्रेस ने भारतीय जनता पार्टी को चुनावी पटकनी दी है, आपको आगे बताएँगे। लेकिन उससे पहले आपको बता दें, इस विधानसभा चुनाव से पहले भाजपा को लगातार बड़े झटके लगते जा रहे हैं। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश से लेकर महाराष्ट्र तक भारतीय जनता पार्टी को झटके पर झटका लग रहा है। अब उत्तराखंड में भारतीय जनता पार्टी को झटका देते हुए 40 नेताओं ने भाजपा से इस्तीफा दे दिया है। जी हाँ, BJP के 40 पदाधिकारियों ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब इन लोगों के इस्तीफे से भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लगा है। बताया जा रहा है कि ये सभी 40 पदाधिकारियों ने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक को अपना इस्तीफा भेज दिया है। दरअसल ये लोग मंडल अध्यक्ष को हटाए जाने को लेकर भाजपा के खिलाफ विरोध कर रहे थे। बता दें, कुछ दिन पहले ही बीजेपी मंडल अध्यक्ष राजेंद्र शर्मा को भारतीय जनता पार्टी ने हटा दिया था, जिसके बाद आज नाराज़ लोगों ने, यानी भाजपा के 40 पदाधिकारियों ने नाराज़गी ज़ाहिर करते हुए अपने पद से इस्तीफा दे दिया। हालाँकि यह पहला मौका नहीं है। भारतीय जनता पार्टी को हाल ही में उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री और विधायक ने भी झटका देते हुए दोनों ने कांग्रेस का दामन थाम लिया था। वहीं सिलसिला यही नहीं थमा है। चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को झटका देते हुए भाजपा के पूर्व प्रवक्ता ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। जी हाँ, झटका भारतीय जनता पार्टी को मिजोरम में लगा है। मिजोरम में एक सीट पर होने वाले उपचुनाव से पहले भाजपा के पूर्व प्रवक्ता ललरिया त्रेंगा छंगटे ने कांग्रेस का दामन थाम लिया है। बता दें, प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष ललथन हौला ने एक आयोजित समारोह में भारतीय खान ब्यूरो में खान के उप नियंत्रण के रूप में सेवानिवृत्त हुए छंगटे को भव्य पुरानी पार्टी में शामिल किया। शामिल होने के बाद छंगटे ने कहा कि राज्य और मिजो लोगों के विकास के लिए काम करने के लिए एक मिशनरी उत्साह के साथ मैं कांग्रेस खेमे में शामिल हुआ हूँ। तो लगातार इस तरह से भारतीय जनता पार्टी को उन्हीं के छोटे बड़े नेता लगातार झटके पर झटका देकर दूसरी पार्टियों का दामन थाम रहे हैं। इससे भारतीय जनता पार्टी के लगातार उन राज्यों में काफ़ी मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं, जहाँ से ये नेता निकलकर दूसरी पार्टियों का दामन थाम रहे हैं। वहीं नेताओं के झटके देने के बीच भारतीय जनता पार्टी को हिमाचल लाहौल स्पीति जिला परिषद चुनाव में भी कांग्रेस ने बड़ा झटका दिया है। कांग्रेस ने बहुमत के साथ जीत दर्ज की है। जहाँ हिमाचल प्रदेश में लाहौल स्पीति पंचायत चुनाव में सत्तारूढ़ भारतीय जनता पार्टी को झटका लगा है। कांग्रेस ने लाहौल स्पीति जिला परिषद पर अपना कब्जा जमा लिया है। कांग्रेस ने जिला परिषद की 10 सीटों में से अकेले छह सीटों पर अपना कब्जा जमा लिया। तो वहीं सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी पिछड़ती हुई नज़र आई। सत्ताधारी भारतीय जनता पार्टी को महज 10 में से छह सीटें ही हाथ लगी। लाहौल के सात वार्डों में से केवल भारतीय जनता पार्टी को एक वार्ड में ही जीत नसीब हो पाई। बता दें, जिला परिषद और पंचायत समिति के नतीजे सोमवार को घोषित किए गए थे। वहीं लाहौल पंचायत समिति की पंद्रह सीटों में से कांग्रेस ने पाँच सीटों पर जीत दर्ज की। वहीं भारतीय जनता पार्टी को सात सीटों पर जीत मिली, जबकि तीन सीटों पर निर्दलीय प्रत्याशियों की जीत हुई। हालाँकि कांग्रेस ने जिला परिषद में चुनाव परिणामों में छह सीटें जीतकर स्पष्ट बहुमत हासिल किया। और हाल ही में महाराष्ट्र पंचायत चुनाव में भी भाजपा को उन्हीं के गढ़ में कांग्रेस ने झटका दिया था। जी हाँ, नागपुर में कांग्रेस ने झटका देते हुए 21 सीटों पर अपना कब्जा जमा लिया था। नागपुर जिला परिषद की कुल 31 सीटों में से कांग्रेस ने अकेले 21 सीटों पर अपनी जीत दर्ज की थी। वहीं भारतीय जनता पार्टी को महज छह सीटों पर जीत मिली थी। वहीं पंचायत समिति की भी 144 सीटों में से कांग्रेस ने अकेले 35 सीटें जीती थी, जबकि भारतीय जनता पार्टी को 33 सीटों पर जीत मिली थी। शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस तीनों को मिलाकर 144 में से तिहत्तर सीटों पर जीत मिली थी। लेकिन अब महाराष्ट्र पंचायत और जिला परिषद के चुनाव के बाद मुंबई महानगर पालिका यानी बीएमसी के बीच चुनाव होने वाले हैं। अब शिवसेना ने इस चुनाव से पहले बड़ा दावा कर दिया है कि भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका लग सकता है। जी हाँ, देश की सबसे अमीर महानगर पालिका बीएमसी का चुनाव अगले साल 2022 में फरवरी में होना है। लेकिन अभी से बीएमसी चुनाव को लेकर तमाम राजनीतिक पार्टियों में चर्चा शुरू हो गई है। इसी सिलसिले में बीएमसी पर कई सालों से राज कर रही शिवसेना ने बड़ा दावा किया है। बीएमसी में स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन और शिवसेना नेता यशवंत जाधव ने दावा किया कि भारतीय जनता पार्टी के 15 से 20 नेता यानी नगर सेवक शिवसेना के संपर्क में है। शिवसेना नेता यशवंत जाधव ने दावा किया है कि वे सभी भारतीय जनता पार्टी से खुश नहीं है। उनका दावा है कि बीएमसी चुनाव से पहले भाजपा के 15 से 20 नगर सेवक शिवसेना में शामिल हो सकते हैं। हालांकि वो अभी हमारे संपर्क में हैं। बता दें कि बीएमसी में कुल 227 सीटें हैं और माना जा रहा है कि सभी बड़ी राजनीतिक पार्टियां बीएमसी के सभी 227 सीटों पर अकेले चुनाव लड़ने का विचार बना रही हैं। महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी की सरकार है, जिसमें शिवसेना, कांग्रेस, एनसीपी शामिल है। लेकिन सूत्रों की माने तो सभी पार्टियां बीएमसी में अकेले चुनाव लड़ने के विचार में हैं।